Hisar टुडे, बदलते रहे समय के साथ। Hisar टुडे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और पाएं हिसार की ताज़ा तरीन खबरें। नमस्कार, कॉफ़ी विथ हिसार टुडे में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं archana tripathi. दोस्तों, आपको पता है कि आज बहुत ही फेमस ये कहावत है कि आयुर्वेदिक वरदान होता है और इसी बात को साबित करने के लिए धनवंतरि ग्रुप जिस प्रकार से मेहनत कर रहा है उसके साथ धीरे धीरे काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं। और आज हमारे साथ मौजूद हैं लॉयन सुरेंद्र छिंदा जी। उनसे जानना चाहेंगे कि सर, आप LIONS CLUB के साथ भी काम कर चुके हैं और ऐसा कौन सा वो इंसिडेंट था जिसकी वजह से आप धनवंतरि ग्रुप के साथ जुड़े? एक इमोशनल वो टच था या इमोशनल वो कहानी थी, क्या थी वो बताइए।
हाँ, मैं मैडम नमस्कार सबसे पहले सभी को। आ, और मुझे बड़ा अच्छा लगा आज यहाँ आकर कि आप इस विषय पे हम बात कर रहे हैं। पिछले 94 से मैं LIONS CLUB से जुड़ा हुआ हूँ, हिसार से ही हूँ और पिछले 25 साल से LIONS CLUB के माध्यम से हम लोग सेवा कर रहे हैं। और LIONS CLUB इंटरनेशनल एक बहुत बड़ी संस्था है जिसमें 14 लाख से भी ज़्यादा मेंबर हैं। तो मैं अभी भी उसमें जुड़ा हुआ हूँ और काफ़ी बड़ी बड़ी पोस्टों पे मैंने काम किया है और बहुत समाज सेवा की है। राष्ट्रपति अवार्ड से भी हमें एक बार बुलाया था और यहाँ पे 15 अगस्त और 26 जनवरी को मैं काफ़ी बार सम्मानित हो चुका। लेकिन अभी कुछ इंसिडेंट ऐसा हुआ मेरे साथ 2008 में, मेरे मैडम एक्सपायर हुए और बहुत छोटी सी एक गलती थी, उनकी डॉक्टर्स की गलती लगा लो या ईश्वर की कोई मर्जी लगा लो कि उनको एक गाल ब्लैडर का स्टोन था और उन उसकी वजह से उनको पेन हुआ हल्का सा ज़िंदगी में पहली बार। तो 39 उनकी एज थी। तो उस समय हम डॉक्टर्स के पास लेकर गए तो थोड़ी सी लापरवाही समझ लो या मेरा दुर्भाग्य समझ लीजिए कि वो होली का दिन था और स्टाफ नहीं था। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि पेन है इनको तो हम अभी दो दिन के बाद इनका ऑपरेट करेंगे। तो उन्होंने उनका उनको टीका लगा कर वो सुलाते रहे। तो दुर्भाग्य मेरा ये रहा कि वो स्टोन जो माइनर स्टोन था और वो पेनक्रियाज में फंस गया वहाँ से निकल के, तो पेनक्रियाटाइटिस हो गया उनको। तो दो दिन के बाद डॉक्टर साहब को पता चला कि ये तो बहुत ज़्यादा केस ख़राब हो गया। तो फिर मुझे दिल्ली जाना पड़ा अपोलो में। तो वहाँ भी मेरे काफ़ी पैसा भी बहुत लगा लाखों रुपए में, लेकिन हम उन्हें बचा नहीं पाए। तो उस समय से एक मन में टीस थी कि एक गाल ब्लैडर की छोटी सी स्टोन भी किसी को मार सकती है। तो उसकी वजह से मेरा पूरा घर ही अपसेट हो गया क्योंकि मेरी दो बेटियां हैं और सबसे बड़ा दुर्भाग्य था कि उनके में डेथ हो गई और उसके बाद मेरी बड़ी बेटी को थायराइड था, तो वो छोटी सी थी 12-13 साल की, तो वो थायराइड का उनको एक हाइपोथायराइड हो गया और उसके बारे में भी हमें उतना ज्ञान नहीं था मेडिकल लाइन के बारे में। तो मैं उनको लेके घूमता रहा पूरे देश में। और छः साल मैं दिल्ली में तिमारपुर में एक हॉस्पिटल है मिलिट्री का, बहुत बड़ा थायराइड का, वहाँ भी मैंने उसका इलाज किया। लेकिन पता चला कि छः साल इलाज करने के बाद भी उसका थायराइड तो क्या ठीक होना था, बल्कि उल्टा उसका सारी बॉडी का कैल्शियम खत्म हो गया उस थायरोक्सिन टैबलेट की वजह से। फिर मैं फोर्टिस में मुझे बताया किसी ने कि आप फोर्टिस जाइए, चंडीगढ़ में भी तीन चार साल इलाज करवाया उसका, लेकिन वो ठीक नहीं हो पाई। और इन बिटवीन चार साल पहले मुझे डॉक्टर पाटिल एक फंक्शन में मिले थे और वो रोटरी रोटेरियन है, जैसे हम तो ये दो ही दुनिया में संस्थाएं, एक LIONS CLUB इंटरनेशनल और एक रोटरी इंटरनेशनल, तो वो उसके भी गवर्नर रहे हुए हैं। तो उस में मुझे पता चला कि इतने बड़े डॉक्टर्स ने मैंने वहाँ सवाल किया, मैं कहा डॉक्टर साहब कि ये जो एलोपैथी की डिजीज़ है और इनमें आज थायराइड का कोई इलाज नहीं है या एक गाल ब्लैडर से भी कोई किसी की डेथ हो सकती है, तो उन्होंने मुझे बड़ी संतावना दी। उन्होंने कहा हम उन्हें तो वापस नहीं ला सकते आपकी मैडम को, क्योंकि किसी तरह भी आप ईश्वर की मर्जी समझ लीजिए या वो बहुत बड़ा केस हो गया, अगर पहले वो गाल ब्लैडर निकाल दिया जाता तो वो शायद बच सकते थे, लेकिन आपके थायराइड की मैं आपको गारंटी देता हूँ इस बात की कि उस बिटिया को हम थायराइड नहीं रहने देंगे, हमारे पास ऐसी मेडिसिन है, आप उस बच्ची को चार छः महीने खिलाइए और वो ठीक हो जाएंगी। तो मैंने उनके कहने पर और धनवंतरी को बड़ा सर्च किया, फिर मैंने आ, मैंने देखा कि इमुरिच और कैल्शियम ये दो मेडिसिन ऐसी हैं जो कंपनी के पास, तो मैंने उनका शुरू किया और वो छः से सात महीने तक मुझे उसको रेगुलर खिलाई और धीरे धीरे इलाज ऐसे पता चलने लग गया कि वो थायरोक्सिन जो वो दो सौ एम जी की ले रही थी वो डेढ़ सौ हुई, फिर सवा सौ हुई, फिर हंड्रेड हुई, फिर पचहत्तर पचास और फिर धीरे धीरे वो ख़त्म हो गई और आज वो थायराइड उसका ठीक हो गया। और डॉक्टर चंडीगढ़ के डॉक्टर्स कह रहे थे कि इसकी आप कभी शादी नहीं कर सकते, तो डराते थे बहुत ज़्यादा। तो आज मुझे बड़ी खुशी है कि इन प्रोडक्ट्स की वजह से मेरी बिटिया ठीक हुई, उनकी शादी हुई आज, और वो एक बच्ची है उसे, तो मुझे गर्व है कि मैं ऐसी मेडिसिन के साथ इसके साथ जुड़ा।
ये बहुत बड़ी बात होती है, ये एक जीवन का एक अनुभव आपका इसके साथ जुड़ा है धन्वंतरी के साथ। ये बताइए कि आज जिस प्रकार से लोगों का विश्वास जो मेडिसिन होता है, एलोपैथी मेडिसिन होता है, उसके पास ज़्यादा है और आयुर्वेदिक के पास कम है, आपको क्या लगता है कि अगर बीमारियों से निजात पानी है तो क्या बेहतर है इंसान के लिए?
देखिए, आयुर्वेद तो हमारी प्राचीन पद्धति है और आयुर्वेद से ही ये, ये आज एलोपैथी पैदा प्रदान हुई है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि डॉक्टर पाटिल देखो एमडी मेडिसिन है, डबल गोल्ड मेडलिस्ट है, हार्ट स्पेशलिस्ट है, इंडिया के पहले दस डॉक्टरों में नाम है उनका। अभी बेटे भी उनके दोनों अमेरिका से सर्जन हैं, बहुएं डॉक्टर हैं। जब ऐसे एलोपैथी के डॉक्टर, उनकी सोच बड़ी अच्छी है, तो उनका मतलब है कि हमें पेशेंट को हर हालत में ठीक करना है। जहां हमें एलोपैथी की ज़रूरत है तो वहां हमें जाना पड़ेगा। अगर किसी का ऑपरेशन ही करना हो गया, अगर उसको 95 परसेंट उसकी ब्लॉकेज हो गई हार्ट की, तो नेचुरल बात है कि उसको बाईपास या स्टंट डलवाना पड़ेगा। लेकिन उस समय हम आयुर्वेद में नहीं जा सकते।
किसी भी जगह पे सर्जरी में। लेकिन हमारा मकसद ये है डॉक्टर पाटिल का कि हमें वो नौबत ही ना आए, तो इससे पहले हम आयुर्वेद को अपनाएं। तो इम्यूरिच उसी में यही काम कर रहा है, तो ये इम्यून सिस्टम पे काम कर रहा है और दुनिया की कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसके ऊपर इम्यूरिच काम ना करे। एक दिन के बच्चे से लेके इसको सौ साल के बुजुर्ग को किसी को भी दे सकते हो। एवन देन हम इसको प्रेग्नेंट बच्ची को भी देते हैं चार महीने के बाद, तो हंड्रेड परसेंट वो नॉर्मल डिलीवरी होती है। और अगर कहीं लास्ट में कर डॉक्टर्स कह दें कि ऑपरेशन होगा, सिजेरियन ही होगा, तो हम लोग इसके पंद्रह कैप्सूल या बीस कैप्सूल का पाउडर इसका कोलेस्ट्रॉल निकाल के उस बच्ची को पिला देते हैं गर्म पानी में। तो आज तक हमें कोई इसमें नाकामयाबी नहीं मिली और हंड्रेड परसेंट नॉर्मल डिलीवरी होती है।
जिस प्रकार से आप धनवंतरी के प्रोडक्ट्स को इतने बड़ी मेहनत से प्रचार प्रसार कर रहे हैं, आज आपके ऊपर कितनी जिम्मेदारी है, कौन-कौन से राज्यों में आप इस प्रोडक्ट को लेके गए हैं और क्या विदेशों में भी इसके डिमांड हो रही है?
मैं चार साल पहले जुड़ा था, मेरा कोई टारगेट नहीं था क्योंकि मेरे तो घर में एक खुशी आई थी तो मैं उस लिए जुड़ा था और मेरा कोई इतना विचार नहीं था कि मैं इसमें ज़्यादा काम करूं। लेकिन मुझे जब लगा कि ऐसे प्रोडक्ट हैं और जिससे कि मेरी बच्ची ठीक हुई और इसका फ़ायदा औरों को भी मिलना चाहिए, तो मैंने इसके मैं इनके साथ जुड़ गया। इस मिशन मुझे अच्छा लगा। देखो पच्चीस साल से मैं हिसार में LIONS CLUB के थ्रू भी सेवा कर रहा हूँ, तो मेरे सब जानते हैं। तो मैं ऐसा कोई काम ही नहीं कर सकता कि जिसमें मेरी किसी प्रकार की कोई रेपुटेशन में फ़र्क हो। तो लेकिन इस कंपनी में और डॉक्टर पाटिल के मिशन को देख करके और इसको मैंने अच्छी तरह सर्च किया तो मुझे लगा कि इसका प्रचार होना चाहिए, तो मैं अपने तरह से इसमें पूरा इन्वॉल्व हो गया। मेरा ऑटो मार्केट में बहुत बड़ा काम था, मैंने वो वहाँ जो बच्चा मेरे पास काम सीखता था उसको मैंने वो हैंड ओवर किया और मैं पूरी तरह से आज इसमें समर्पित होकर आज मैं डायमंड की पोस्ट पे हूँ कंपनी में। और ये आठ लाख लोगों में सिर्फ अभी सत्तर पचहत्तर ही लोग हैं जो इस जगह पहुँचे हैं। तो ये मुझे खुशी है कि इन प्रोडक्टों ने मुझे इतनी बड़ी उपाधि भी दे दी और मैं आज इसमें बढ़ता बढ़ता एक डायमंड की पोस्ट पे हूँ। आज सात आठ हज़ार लोग मेरे साथ काम कर रहे हैं और मैं रोज़ाना कहीं ना कहीं किसी गाँव में हर दूसरे दिन तीसरे दिन जाके प्रचार कर रहे हैं। और धन्वंतरी का सिर्फ एक ही मिशन है डॉक्टर पाटिल सर का कि आप लोगों को हम ये ये समझा रहे हैं कि आप बीमार क्यों हो रहे हैं और हमें बीमारी से बचने के लिए क्या करना है। तो हम उसी मिशन पे लगे हुए हैं। एलोपैथी की जहाँ ज़रूरत है तो एलोपैथी के डॉक्टर्स हमारे साथ काफ़ी जुड़े हुए हैं, तो वो लोग हम उनसे ले लेते हैं सजेशन भी क्या करना है। तो हमारे डॉक्टर्स डॉक्टर पाटिल एवं देन कोई ऐसी बात नहीं करते कि अगर कोई हमारे पास इलाज नहीं है तो हम उस पर बात ही नहीं करते। तो हम उसको बिल्कुल गाइडलाइन दे देते हैं कि सर अब जो फोर्थ स्टेज का कैंसर पे अगर कोई पेशेंट हमारे पास आ रहा है तो हम उसको रिलीफ दे सकते हैं इम्यूरिच से या डिटॉक्सीफाई कैप्सूल से या ग्रीन रिच हमारा एक कैप्सूल है, लेकिन ये नहीं कर सकते कि हम उसे ठीक कर पाएंगे। लेकिन पहली दूसरी स्टेज के कैंसर पे हमारे पास ये मेडिसिन है, अगर वो लेना शुरू करे तो नेचुरल बात है थोड़ा लंबा चलता है आयुर्वेद में इलाज, लेकिन वो ठीक हो जाएगा पक्का। ये मुझे इतना विश्वास है कि हम इतने ईमानदारी से काम कर रहे हैं और इन प्रोडक्टों को ब्रह्मास्त्र की तरह मानते हैं। तो ये आज से दो हज़ार आठ में जब स्वाइन फ्लू आया था तो इसी ने एक तहलका मचाया था पूरे बॉम्बे में और पूना में डॉक्टर विजय भटकल और, और फ्री दी थी ये कैप्सूल। और डॉक्टर पाटिल का मानना था कि अगर ये खाएंगे तो स्वाइन फ्लू नज़दीक नहीं आ सकता। हम इस पे काम कर रहे हैं।
आप इसे ब्रह्मास्त्र के तौर पे मानते हैं और लोग भी इसका जो रिज़ल्ट है उसकी वजह से लोग भी यही कहते हैं। लेकिन जिस प्रकार से ये प्रोडक्ट जो प्रसिद्धि की शिखर तक पहुंच रहा है उस पर कहीं ना कहीं आप लोगों का बहुत बड़ा योगदान मैं मानती हूँ, क्योंकि आप न केवल हरियाणा बल्कि काफ़ी राज्यों में भी आपने इसका प्रसार किया है। कितनी मेहनत लगी है और क्या आपको लगता है जब रिज़ल्ट आते हैं बाहर, लोग बोलते हैं कि आज हम हमें इस बीमारी से निजात मिल गई, उससे मिल गई, कितनी खुशी होती है आपको पर्सनल लेवल?
अभी खुशी क्या है, बस अंदर से एक ऐसा एक उठती है कि अगर मैं किसी को, अगर एक छोटी सी बीमारी से मैं अपनी धर्मपत्नी को नहीं बचा पाया, लेकिन आज हम बड़ी बड़ी बीमारियों के लोगों को ठीक कर रहे हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स को, सोराइसिस को, शुगर पेशेंट की ज़िंदगी बना रहे हैं क्योंकि उनके ऑर्गन ना ख़राब हो जाए, तो ये ये मेडिसिन उनके ऑर्गन को डैमेज नहीं होने देती, तो उनका इम्यून सिस्टम बढ़िया रहता है। गठिया बाव है, बहुत बढ़िया बीमारियाँ हैं, शुगर्स है, थायराइड है, जिससे मेरी बेटी ग्रस्त थी, उसका आज भी एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है, हाइपर और हाइपो का। हम लोग इसका इलाज कर रहे हैं। कितने पेशेंट, कितनी बच्चियां मैं ठीक कर चुका हूँ इस प्रोडक्टों के माध्यम से, तो अपने आप लोग जुड़ रहे हैं। तो कंपनी में आज सात आठ लाख लोग हैं और मेरा मानना है कि उसमें सात साढ़े सात लाख लोग ऐसे ही हैं जो बीमारियों से ग्रस्त थे, बड़ी बड़ी बीमारियों से, और वो ठीक हुए, तो आज वो ठीक होके इसका प्रचार कर रहे हैं।
ये मतलब रिज़ल्ट ही उसका प्रचार है।
ये रिजल्ट मतलब इतने रिजल्ट हैं कि आप बिलीव नहीं कर सकते कि कई ऐसी, अभी मेरे पास एक साल पहले दो बच्चे आए थे, तो उन दोनों की इतने बड़े बड़े उनके ना घाव थे पैरों में, तो वो दस साल से ना बिल्कुल उनका कोई इलाज ही नहीं था और डॉक्टरों ने कह रखा था कि हंड्रेड परसेंट इनके पैर काटने ही पड़ेंगे। तो बड़ा अच्छा मेरा उनका भाग्य था, एक मेरे मित्र हैं खारिया गांव से पृथ्वी जी सरपंच हैं, तो उन्होंने मुझे पता चला कि सुरेंद्र जी अब धनवंतरी में कुछ कर रहे हैं काम, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया, मैंने उनको बुलाया। तो आज वो दोनों बच्चों को हमने यहाँ बुलाया, तो उस समय हमारे डॉक्टर माने आए हुए थे महाराष्ट्र से, तो उनकी किस्मत भी बहुत अच्छी थी बच्चों की। तो उन्होंने देखा, कहते आप कोई चिंता की जरूरत नहीं है और इनको आप इमुरिच की पट्टी और इमुरिच इनको खिलाओ। तो इसमें एक और भी खासियत है कि ये कितना भी बड़ा घाव हो तो उसको ये इसकी अगर हम इसकी ड्रेसिंग करते हैं इमुरिच की, तो ये उससे उसके घाव भर जाते हैं और वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। तो आज वो दोनों बच्चे एडिडास के जूते पहनते हुए घूम रहे हैं। और मुझे बड़ा उस समय आश्चर्य हुआ कि हिसार के हमारे मेरे दो मित्र हैं सर्जन, तो उन्होंने जब इन केसों को, क्योंकि उनके पास ये केस थे, तो उन्होंने कहा था कि इनके पैर काटने ही पड़ेंगे, कोई इलाज नहीं है। लेकिन आज इमुरिच की वजह से आज वो बच्चे पैर के घूम रहे हैं जूते, तो बड़ा दिल को सुकून मिलता है कि हम उन बच्चों की, उनकी उम्र भी कुछ नहीं थी, सोलह साल अठारह साल के दो यंग थे, और आज उनके अगर पैर कट जाते तो उनकी क्या लाइफ रह जाती। तो इमुरिच ने बहुत ज़िंदगियाँ दी हैं लोगों को, मुझे भी ज़िंदगी दी है, और मैं आज लोगों को इसके माध्यम से और हमारे डॉक्टर्स के माध्यम से, क्योंकि धनवंतरी में एलोपैथी, आयुर्वेद, एक्यूप्रेशर और नेचुरोपैथी के सभी लोग मिलके हमारा मकसद ही ये है कि किसी भी तरीके से, किसी भी पद्धति से वो पेशेंट ठीक होना चाहिए, उसके लिए दवाई कोई ज़रूरी नहीं है। तो मेरे पास जो ये लोग पेशेंट आते हैं, मैं कईयों को इमुरिच भी नहीं दे पाता क्योंकि उनके पास ना फाइनेंशियली भी बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो हम उनको अपने टिप्स बताते हैं कि आप ऐसे कर लो। अभी मान लो एक पानी की मात्रा है, तो कई लोग क्या करते हैं आज भी ना पानी नहीं पीते पूरा। तो हमारे डॉक्टर्स क्या कहते हैं, बीस के जी पे आपको एक लीटर पानी पीना है, क्योंकि आपकी बॉडी में सत्तर परसेंट पानी है। तो अगर हम पानी पूरा नहीं पियेंगे तो अगर आप दो तीन आपका मान लो सिक्सटी के जी वेट है तो आपको तीन लीटर पानी आपको रोज़ चाहिए, नौ दस गिलास। तो अगर आप एक लीटर पी रहे हैं और दो लीटर पानी नहीं पी रहे तो जो रोज़ वो दो लीटर पानी आपकी बॉडी में कम हो रहा है वो आपके मेटाबॉलिज्म को ख़त्म कर देगा और फिर बड़ी डिजीज़ बन जाएगी। और ऐसे ही पानी की, ठंडा पानी बिल्कुल कभी नहीं पीना चाहिए। ठंडा पानी, फ्रिज का पानी पीते हैं, हमारी बॉडी का टेम्परेचर और है, और जब फ्रिज का पानी जाता है तो हमारी इंटेस्टाइन को बहुत ख़राब करता है। खड़े होकर लोग पानी पीते हैं, उससे यूरिक एसिड बढ़ता है और यूरिक एसिड के साथ साथ फिर उनके घुटनों की, जोड़ों का दर्द और घुटने खत्म हो जाते हैं। तो हमेशा बैठ के पानी पीना चाहिए। और चौथा पानी है, आज आरओ है, आरओ में डब्ल्यू एच ओ ने भी बैन किया हुआ है कि आरओ के पानी में मिनरल्स नहीं मिलते, लेकिन हम, हमारी मजबूरी है कि हम आरओ में, आरओ का पानी पी रहे हैं तो हमें उसके मिनरल्स नहीं मिल रहे, इसकी वजह से भी हम बीमार हैं। तो पानी पानी की पद्धति से ही अगर आप सिस्टम ठीक कर लें, अभी पानी को उबाल लें, उबाल को उनको ठंडा करें और मटके का पानी पिएं। और जो आदमी कभी ज़िंदगी में ठंडा पानी नहीं पिएगा, सिंपल पानी और गुनगुना पानी पिएगा, तो मुझे लगता नहीं कि उसको कभी डॉक्टर की जरूरत पड़े। तो हम ऐसी चीज़ें बता के तो उनको सिस्टम बता रहे हैं कि एक हम जो सबसे ज़्यादा काम कर रहे हैं इमुरिच खिलाने से पहले भी, कि अगर आपको इमुरिच खाना है तो आपका पेट साफ होना चाहिए। अगर आपका पेट साफ नहीं हो रहा और आपको कॉन्स्टिपेशन है और कब्ज रहती है, तो सबसे पहले हम उस पर काम करते हैं, तो उसका पेट साफ करते हैं। उसके लिए जायमोलेक्स हमारे पास बेहतरीन एक चूर्ण है, वो ना केवल आपका पेट साफ करेगा, धीरे धीरे आपकी पाचन क्रिया बढ़िया कर देता है। जायमोरिच साथ में कैप्सूल भी है, तो 120 दिन में हमारी पूरी बॉडी के सेल नए बनते हैं, वो मरते हैं और फिर वो दो सेल नए छोड़ते हैं। तो हम लोग चार महीने में इमुरिच भी यही काम करता है, उन सेलों को नया बनाने का काम करता है। हम उसका पेट साफ करते हैं और पानी का उसको सिस्टम बता देते हैं कि अगर ऐसे पानी पियोगे और ऐसे पेट साफ रखोगे तो आपको शायद कभी किसी डॉक्टर की जरूरत ही ना पड़े। और इमुरिच इसलिए कहते हैं क्योंकि ये आज हमारे हिंदुस्तान का ये, ये नीड है, नीड है इमुरिच, क्योंकि इम्यून सिस्टम, दूषित वातावरण, गलत पानी, पानी देखो कितना गलत मिल रहा है। अभी लेडीज़ लोग तो कोई शराब भी नहीं पीते, उनके लीवर ख़राब है, तो पानी की वजह से उनको पथरी की शिकायत, पेट की शिकायत, कब्ज की शिकायत और बड़े बड़े लीवर सोराइसिस पानी की वजह से हो रहे हैं। तो पानी हमारे देश का दुर्भाग्य है कि आज भी पानी हमें सही नहीं मिल रहा। दूषित वातावरण है इतना। अभी यहाँ पे अभी मुझे अगर मेरा घर है सीएमसी हॉस्पिटल की बैक साइड में, वहाँ से मैं अगर बस स्टैंड आना चाहूँ तो मुझे लगता है आधा घंटा लगेगा। तो इतना जो जहर, ये जो गाड़ियाँ और इतने व्हीकल्स हैं, तो जितना धुआं हमारे सांस के रास्ते जाता है तो इतनी बड़ी बड़ी बीमारियाँ हमारे को सांस की इनकी वजह से लग रही हैं। तो हम लोग पेट साफ पे काम कर रहे हैं और जड़ पे काम करते हैं। यानी आयुर्वेद का सिद्धांत है थोड़ा सा लंबा चलेगा आपका इलाज, लेकिन जड़ से आपका इलाज हो जाएगा और आप ठीक हो जाओगे।
इम्यूरिच की जिस प्रकार से जो काम कर रहा है, आज क्या विदेशों में भी इसकी डिमांड हो गई है क्या जो रिजल्ट देखकर?
हाँ, बिल्कुल, मेरे पास यहाँ पे हिसार में 10-20 पेशेंट ऐसे हैं जिनके काफ़ी मतलब रिलेटिव्स वहाँ हैं, यूके में, अमेरिका में। तो अमेरिका में तो ये बनता ही है, इसका कोलेस्ट्रॉल वहीं से आता है। तो मतलब आज जिसको पता नहीं है इम्यूरिच के बारे में या कोलेस्ट्रॉल के बारे में, तो इसके ऊपर रिसर्च बहुत हुई है, बहुत काफ़ी सालों से रिसर्च हो रही है कि अगर माँ के दूध के बाद अगर हमें ये मिले ऐसी चीज़, तो डॉक्टर पाटिल का ये खोज है। तो इसको भाव प्रकाश पूर्व खंड में ऋषि मुनि लिख के गए थे इसको गोपीयूष और भूलोक का अमृत। तो उन्होंने यहीं से उठाया कि इसी गाय के पहले दूध को ही तीन दिन को भूलोक का अमृत और गोपीयूष बोल के क्यों गए। तो उन्होंने इस पर रिसर्च की डॉक्टर विजय कटकल के साथ। तो आज हमें पता चला कि ये दुनिया की सबसे ताकतवर चीज़ हमारे पास है, लेकिन इसको यहाँ से नहीं लिया क्योंकि यहाँ जो गायें हैं वही यूरिया पेस्टिसाइड यूज करती हैं, खाती हैं, तो इसमें करते हैं। इसीलिए ये काफ़ी डब्ल्यू एच ओ से पास है और वर्ल्ड क्लास मेडिसिन है, तो इसमें कोई केमिकल नहीं है। तो इसको प्रेग्नेंट बच्ची भी खा सकती है, तो इतना सेफ है। तो इसको खाने वाले को कभी उसका रोग प्रतिरोधक क्षमता नहीं मरेगी। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता आज हमारी किसी को पता ही नहीं है, इस देश में भी वो मिली कहाँ से। तो सबसे पहले हमें वो माँ के दूध से मिलती है, और एक बार माँ का दूध पिया हुआ बच्चे को 35 से 40 साल तक उसकी रोगों से लड़ने की शक्ति को बरकरार रखता है, वो एक बार का कोलेस्ट्रॉल पिया हुआ। अगर किसी बच्चे को आपने देखा होगा कि किसी बच्चे को माँ का दूध किसी कारणवश नहीं मिलता तो वो और बच्चों से ज़्यादा बीमार रहेगा, क्योंकि ना उसको कोलेस्ट्रॉल मिला नहीं। लेकिन आज हमारे पास उसका एक विकल्प है और उस दूध की जगह आज गाय का पहला दूध, और ये हमारे पास है ब्रह्मास्त्र की तरह, तो हम इसको यूज कर रहे हैं और बड़े लोगों की भलाई कर रहे हैं इसके साथ। तो मिलके हम लोगों का एक मिशन है कि हम लोग मिले, मैं जुड़ा तो मेरी बच्ची ठीक हुई, मैं ठीक हुआ। मेरी अपनी भी बहुत बुरी कंडीशन थी जब मैडम के बाद, तो मेरे को काफ़ी तरह की मेडिसिन, एलोपैथी की मेडिसिन में खाता था, तो मुझे मालूम नहीं था इतना कि सिर्फ हर रोग को दबा रहे थे हम लोग। और मेरे मित्र हैं काफ़ी डॉक्टर LIONS CLUB में हैं, तो वो अभी वो सब दोस्त ही हैं, तो वो अपन जो उनके पास पद्धति है वो वही देंगे। तो मैं खाता रहा, धीरे धीरे मुझे एक टैबलेट लेनी पड़ी तो उसके साथ मुझे दो और बनी। यानी मान लो मैं बीपी की कोई टैबलेट्स ले रहा हूँ, तो बीपी के टैबलेट हमारे को धीरे धीरे उसके साइड इफेक्ट अगर हम लंबा खाते हैं तो आपके जोड़ों के घुटने ग्रीस को वो ख़त्म कर देती है। अभी जैसे थायरोक्सिन मेरी बेटी ले रही थी, तो उसने क्या किया, उसके छः सात आठ साल में उसकी बोन्स के कैल्शियम ख़त्म कर दिया। तो हर टैबलेट्स का साइड इफेक्ट है। लंबे समय तक अगर हम एलोपैथी में रहें तो हमें एक बीमारी ठीक करने के बाद दस बीमारी और लग जाती हैं। आयुर्वेद में सीधा से सिद्धांत है, डॉक्टर पाटिल को क्यों आना पड़ा चालीस साल की प्रैक्टिस के बाद कि आयुर्वेद कितना जरूरी है। तो वो शुरू से भी एक ईमानदार डॉक्टर रहे हैं, तो उनको कभी भी अपनी पद्धति पे विश्वास था पूरा, लेकिन लोग फिर भी ठीक नहीं हो रहे थे, तो इसीलिए उनको इस आयुर्वेद में आना पड़ा। और वो कह रहे हैं एलोपैथी, आयुर्वेद, एक्यूप्रेशर, नेचुरोपैथी कोई भी तरीका हो, प्राणायाम करिए आप, अभी सैर करिए, तो वो चीज़ें बता रहे हैं कि अगर आप ये अपना लाइफस्टाइल ठीक कर लो तो आपको किसी भी मेडिसिन की जरूरत नहीं है।
तो ये जिस प्रकार से ये तरक्की कर रहा है और जितना नाम हो रहा है धनवंतरी का, ये बताइए कि अभी हिसार की हम बात करें, कितनी डिमांड है यहाँ पे, यहाँ के दर्शकों को आप क्या कहना चाहेंगे, क्यों यूज़ करना चाहिए धनवंतरी के प्रोडक्ट्स को?
मैं इसलिए कहना चाहूँगा कि मैं इस प्रोडक्ट को यूज कर चुका और सबसे पहली बात है, डॉक्टर पाटिल हर एक को यही कहते हैं कि जब तक आप इम्यूरिच डिटॉक्सीफाई या ऐसी जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं, प्रोटीन डब्ल्यू लेडीज़ के लिए, बच्चों के लिए समृद्धि रिच, अगर ये प्रोडक्ट आप यूज नहीं करेंगे तो आपको पता क्या चलेगा ये क्या है। तो वो कहते हैं इसको जो कंज्यूम करेगा वो कभी इसको छोड़ेगा नहीं। और ये इम्यूरिच और डिटॉक्सीफाई हिसार की जनता को नहीं, मैं पूरे देशवासियों को ये आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि ये एक ऐसी चीज़ है, आप इसे सर्च कीजिए, इनके यूट्यूब पे जाइए, धनवंतरी की पूरी साइट है, उसको खोलिए, इमुरिच को सर्च करेंगे तो उसमें पूरी धनवंतरी की साइट खुल जाएगी। तो उसमें आपको पता चलेगा इमुरिच की वीडियोज़ है, उस पर इसके कॉन्टेंट्स हैं, इसमें 89 मरिकुल्स हैं जो उसमें से माँ के दूध में मिलते हैं या फिर गाय के पहले दूध में। तो उस कंपनी ने, उनका भी पेटेंट है उस कंपनी का, उनके पास ये टेक्नोलॉजी है पूरी दुनिया में, उसके वो 89 मरिकुल्स निकाल के और इसको पाउडर में कन्वर्ट कर दिया। तो ये आज इमुरिच के माध्यम से मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी को प्रॉब्लम है, अगर वो इसको लंबे समय तक खाएगा, ना केवल वो ठीक हो जाएगा बल्कि वो ज़िंदगी भर के लिए स्वस्थ रहेगा, क्योंकि उसका रोग प्रतिरोधक क्षमता ये कभी भी कम नहीं होने देता। इसीलिए एच I we पे भी ये काम कर रहा है, क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बिल्कुल खत्म हो जाती है, ये उसको काटने का काम करता है। तो इम्यूरिच के ऊपर मुझे इतना डाउट विश्वास है कि हम अगर इसको, जो लोग इसको रेगुलर खाएं तो इसको कभी बूढ़े नहीं होंगे, हमेशा यंग रहेंगे, इम्यून सिस्टम उनका बढ़िया रहेगा। तो अभी मैं आज दस साल से जो मैं टैबलेट लेता था, बीस बीस गोलियाँ, आज मेरी कहाँ गई वो? तो मैं मित्रों से कई बार बात करता हूँ, अपने डॉक्टर मित्रों से, कि सर अब वो टैबलेट्स मैंने छप छोड़ दी, तो अगर मुझे तो लगता था कि मेरी ज़िंदगी इसी पे कटेगी, तो आज इम्यूरिच ने, डिटॉक्सीफाई ने आ, मुझे आज नया जीवन दिया है, मेरी बेटी को जीवन दिया है, तो मैं तो इसके लिए पूरा समर्पित हूँ। और
एचआईवी के लिए काम करता है ये?
बिल्कुल एच I we पे के पे और एक दो प्रोडक्ट हम और भी देते हैं, लेकिन इम्यूरिच इसलिए काम करता है क्योंकि इसमें ना इसके सेल बनाता है ये, तो ये सेल नहीं बनाने का काम करता है। इसमें कई तरह के ग्रोथ फैक्टर हैं, तो ग्रोथ फैक्टर की पढ़ाई भी मैं समझता हूँ, जो, जो मुझे नॉलेज दी है डॉक्टरों ने, कि ये एमडी की पढ़ाई में ग्रोथ फैक्टर्स आते हैं, यानी 20 टन ब्लड का एक ग्रोथ फैक्टर, तो इसमें सारी तरह के ग्रोथ फैक्टर हैं। मान लो अगर आपको नर्व ग्रोथ में कहीं आपको ब्रेन में प्रॉब्लम है तो इसमें नर्व ग्रोथ फैक्टर है। जब भी हम बात करते हैं कि ब्रेन स्ट्रोक पे और नसों को बनाने का काम करता है, अगर हम कहते हैं किसी ग्रीस बनानी है या घुटने की कार्टिलेज खत्म हो गई, तो इसमें कार्टिलेज बनाने की क्षमता है, वो माँ के दूध में भी है। बच्चा जब बड़ा होता है, साल सवा साल में तभी खड़ा होता है जब उसकी कार्टिलेज बनती है, तो इसमें वो भी बनाने का, हाँ उसको डेढ़ से दो साल लग सकते हैं कार्टिलेज बनाने में, लेकिन ये घुटने की ग्रीस बना सकता है। और इसी तरह इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर 1 और 2 है, तो शुगर पेशेंट की इसीलिए जख्म को ठीक कर देता है। तो इसमें बहुत तरह के ग्रोथ फैक्टर हैं जो काम करते हैं, पेट के लिए अलग है वो ग्रोथ फैक्टर, इसका मेन जड़ा है। इसमें पी आर पीज और हीमोग्लोबिन्स और सारे विटामिन मिनरल्स सब कुछ है जो प्रकृति ने, ईश्वर ने डाला हुआ है। आपको बादाम काजू खाने की जरूरत नहीं अगर आप इमुरिच खा रहे हो तो।
जैसा कि आपने देखा है कि किस प्रकार से धन्वंतरी के प्रोडक्ट लोगों के लिए वरदान बनके साबित हुए हैं और आशा तो यही कर रहे हैं सुरेंद्र जी कि जिस प्रकार से इसका रिज़ल्ट आ रहा है, रिज़ल्ट ओरिएंटेड ये प्रोडक्ट है, और अधिक से अधिक लोग इससे जुड़ रहे हैं, डॉक्टर्स भी जुड़ रहे हैं और जिस प्रकार से आयुर्वेदिक इस प्रोडक्ट को बढ़ावा मिल रहा है, स्वस्थ भारत अभियान कहीं ना कहीं वो पूरा होता नजर आ रहा है। तो चलिए लेते हैं आपसे इजाज़त। नमस्कार। Hisar Today, बदलते रहे समय के साथ। Hisar Today चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और पाएं हिसार की ताज़ा तरीन खबरें।